आज सुबह मुरानीपुर नगर फिर उस समय छुलस गया जब 13 जून की रात नगर के दुबे चौक में हुई ताबरतोर फाइरिंग में तीन युवग घायल हो गय थे जिनमें आज बीती रात खायल सराफा ब्यापारी अशोक अगरवाल की उपचार के दौरान मौत हो जाने पर माहौल न सिर्फ उग्रह हो गया साथ ही अगरवाल समाजव सराफा ब्यापारियों सहित पीरित परिवार जिस तरह है प्रचंद वेग से आक्रोशित हुआ स्थानिय भाजपा विधायक के अलावा आरोपियों को सरंक्षन देने वाले पुलिस वालों के मुर्दबाद के नारे बुलंद करते हुए प्रशासन को चेताया की अंतिम संस्कार तभी होगा जब आरोपियों के घर को बुल्डोजर से ध्वस्त करने की मांद करते हुए महिलाय सडक पर लेट गई इस हाहाकारी प्रदिशन के बीच पूरा सराफा बजार स्वतह बंद करते हुए ब्यापरियों ने भी अभूतपूर जंग का एलान कर डाला आज तड़के सुबह जैसे ही खबर आई की घायल अशोक अगरवाल की मौत हो गई पूरा माहौल पलक छपकते बदल गया मौके पर SDM अंकुर श्रीवास्तव, सियो विवेक सिंग, SI अश्वनी दीक्षित, सहित कोतवाली सहित सकिल क्षेत्र के सभी थानों की पूलिस, महिला सिपाही हालात को किसी तरह समहाले रहे सुबह 9 बजे सराफा बजार बंद कर जैसे ही व्यापारी और लोगों की भीर मूके पर जा पहुंची इससे हालात और बिगर गए महिलाए सडक पर लेट गई, पुलिस ने चार नाम जद आरोपियों को गिरफतार कर जेल भेज दिया जबकि शेश अपराधियों की तलाश में पुलिस लगातार दबिश दे रही है